पर, ठीक है। मूविंग एवरेजेस, इससे पहले मैं दावा कर सकता हूँ कि आप लोग कभी इस तरह से नहीं सीख पाए होंगे और मैं बहुत धीरे से बताऊंगा जो कि आप समझ पाएँ चीज़ों को। देखिए, पहली बात तो ये, सबसे पहले ये समझना होगा कि औसत होता क्या है। दूसरी बात ये कि औसत क्यों यूज़ करते हैं, रीज़न क्या है, कारण क्या है। जब आप इस बात को समझ लेंगे कि क्यों यूज़ कर रहे हैं और किस तरह से उसको यूज़ करना है, तब आपके रिजल्ट्स बहुत अच्छे होंगे। मैं आपको दो बातें बता दूं शुरुआत में जो हम लोग सीखेंगे। एक तो सीखेंगे मूविंग एवरेजेस से ऑप्शन बाइंग करना, दूसरा सीखेंगे इक्विटी में स्विंग ट्रेडिंग करना, और तीसरा अगली क्लास में मूविंग एवरेज का एक पार्ट है एंकर वीवैप, जिसे हम लोग कहते हैं वॉल्यूम वेटेज एवरेज प्राइस। तो आज हम लोग मूविंग एवरेज सीख लें और उसका दूसरा एक हिस्सा एडवांस वर्जन ए वी वैप होता है, उसको हम लोग अगले सेशन में कवर कर लेंगे। इतना ऑथेंटिक और इतना प्रैक्टिकल तरीका है ये औसत को यूज़ करने का। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इस सेटअप पर जो भी ट्रेड्स हमारे कम्युनिटी ट्रेडर सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं इसको। और भी कई तरीके हैं, बॉलिंजर बैंड आगे की क्लासेस में बताऊंगा, वो भी एक तरीका है। और औसत और स्ट्रेंथ आरएसआई दो ही तीन टूल हैं जिनको मैं बेहतर मानता हूं और बाकी किसी आपके काम के हैं नहीं। हालांकि आप उसको यूज़ नहीं कर पाते हैं, आप लोग नॉर्मल यूज़ करते हैं ट्वेंटी का moving average, fifty, hundred, two hundred, one fifty, ten या फिर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज यूज़ करें। मैं आपको बताऊं सिंपल मूविंग एवरेज यूज़ करने होते हैं। ज़रा समझिए कॉन्सेप्ट को क्या है। देखिए औसत क्या है और बाज़ार में किस तरह के औसत होते हैं। बाज़ार में दो तरह के औसत होते हैं, एक बायर का औसत, एक सेलर का औसत। जो खरीद रहा है उसका एवरेज प्राइस होगा, जो बेच रहा है उसका एवरेज प्राइस होगा, बाकी कोई एवरेज बाज़ार में नहीं होते हैं। मतलब अगर आपने यहाँ पर चंबल फर्टिलाइज़र की खरीदारी तीन सौ पचास रुपये के प्राइस पर आज की, मान लेते हैं शेयर्स इक्वल खरीदते हैं, सौ शेयर आपने खरीदे तीन सौ पचास के प्राइस पे, अगले दिन आप सौ शेयर फिर खरीद रहे हैं तीन सौ चालीस के प्राइस पर, अगले दिन आप फिर सौ शेयर खरीद रहे हैं तीन सौ साठ के प्राइस पर। तो मैं आपसे पूछूं आप अपना एवरेज प्राइस बताइए, तो आप क्या करेंगे? जितनी भी खरीदारी जिस जिस प्राइस पर हुई, ठीक है, इसको जोड़कर और कितनी तीन बार आपने खरीदारी की तो डिवाइड करेंगे तो आपके पास एक औसत आ जाएगा निकल के। यही औसत आपकी खरीदारी का औसत है। जैसे आपने सौ क्वांटिटी नब्बे रुपये के भाव पर सौ रुपये के भाव पर खरीदी, फिर दोबारा से सौ क्वांटिटी पचानवे रुपये के भाव पे खरीदी। मैं पूछूं इन दोनों खरीदारी से आपका एवरेज प्राइस क्या आया, तो आप कहेंगे नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव, सत्तानवे दशमलव पाँच, ठीक है। इस तरह से औसत को हम लोग निकालते हैं। अच्छा, आपका एवरेज प्राइस ही आपका ब्रेक इवन है, आपका माइंडसेट तय कर रहा है, गौर कीजिए।
अगर आपने पहली खरीदारी सौ रुपये पर की और दूसरी पचानवे पे, तो आपका औसत भाव क्या आ गया 200 शेयरों का? 97.5। अब आपका माइंड पॉजिटिव रहेगा, अगर प्राइस सत्तानवे दशमलव पाँच के ऊपर ट्रेड करे तो आपका ट्रेड भी ग्रीन रहेगा, तो आपका माइंडसेट, सोचने का तरीका भी पॉजिटिव रहेगा। अगर आपका ट्रेड सत्तानवे दशमलव पाँच के नीचे ये भाव ट्रेड कर रहा है तो आपका माइंडसेट भी कहीं ना कहीं नेगेटिव रहेगा और पैनिक में रहेंगे। इसी तरह मैं आपसे कहूँ, आप 10 लाख क्वांटिटी बेच दीजिए 100 के भाव पर और फिर 10 लाख क्वांटिटी बेच दीजिए पचानवे के भाव पर। जब 100 100 क्वांटिटी थी तो आप ट्रेड को होल्ड कर पा रहे थे। अब आपके पास 20 लाख क्वांटिटी है और 97.5 का प्राइस है, आपने खरीदारी की है। अब आपका प्राइस अगर 100 चल रहा है और लौट कर किसी भी समय 97.5 के ऊपर आएगा तो इतनी बड़ी क्वांटिटी का प्रेशर आपको लॉस बुक नहीं करने देगा, आप कॉस्ट पर निकल जाएंगे। गौर कीजिए, कॉस्ट पर निकल जाएंगे। यही इंस्टीट्यूशनल बायर और सेलर के साथ होता है, जो चीज़ें मैं आपको समझा रहा हूँ। ये साइकोलॉजिकल कंडीशन है और हम लोग इसके अपने बेनिफिट के लिए इसको बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं। देखिए, अच्छा, सेलर का लास्ट सेलिंग प्राइस और बायर का लास्ट बाइंग प्राइस क्या हो सकता है? सेलर के लिए स्विंग हाई उसका लास्ट सेलिंग प्राइस हो सकता है कि जैसे अगर कोई प्राइस 100 के भाव से चलने की शुरुआत करे और 130 तक जाए और फिर लौटकर 125 अभी बंद हो गया हो, क्लोज कर रहा हो, तो आपसे कोई पूछे कि ये बताइए 100 से 130 तक भाव गया, तो अगर बीच में किसी ने बिकवाली की होगी तो वो आखिरी भाव बताइए जिसके ऊपर बेचना संभव ही नहीं हुआ, तो आप कहेंगे कि 130 के स्तर के ऊपर तो भाव गया नहीं, तो सेलर्स ने जो भी पोजीशन बनाई होंगी 130 तक बनाई होंगी, 131 पे तो नहीं बना पाए होंगे। तो सेलर का लास्ट सेलिंग प्राइस क्या है? स्विंग हाई, जहां तक प्राइस चल कर गया। इसी तरह बायर का लास्ट बाइंग प्राइस क्या है? स्विंग लो, कि 100 का भाव गिरकर 80 तक आया, फिर लौट कर 88 क्लोज कर रहा है। आपसे कोई पूछे बायर ने अगर खरीदारी की होगी तो किस स्तर तक की जा सकती है, तो आप कहेंगे 80 तक, इसके नीचे तो गया ही नहीं। अच्छा, अब समझिए, अगर किसी सेलर ने प्राइस 100 से 130 तक या 125 ट्रेड कर रहा है, तो 130 पर कहीं ना कहीं बिकवाली हुई है तो ही तो 5 रुपए की गिरावट हो गई है। तो जिस सेलर ने 130 पर अपनी पोजीशन, पीक पॉइंट उसका 130 है, यहाँ से 125 तक उसने कुछ ना कुछ पोजीशन बनाई होंगी तभी 125 तक प्राइस आ गया। तो जितना भी प्राइस गिरा है यहाँ से यहाँ तक जो भी सप्लाई आई उसका एक एवरेज प्राइस होगा कि नहीं होगा? एवरेज प्राइस होगा कि नहीं होगा? इसी तरह 100 से 88 तक प्राइस गया, वो बीच में यहाँ कहीं भी खरीदारी थोड़ी बहुत की होगी, इंपैक्ट यहाँ पर ला पाया तो प्राइस 88 तक पहुंचा। तो 80 से 88 तक और इस जोन में जब तक प्राइस यहाँ कहीं बना रहे 80 के ऊपर, तो इस बायर का कोई एवरेज होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल।
ठीक है। अब देखिए, जब भी एक गिरते हुए प्राइस में पीक से सेलर का एवरेज लगाइए, क्या कह रहा हूं, सेलर का एवरेज प्लॉट कीजिए पीक से, जितना बाजार गिरा हो उतना। अभी बताता हूं कि कैसे प्लॉट करते हैं, एवरेज लगाते कैसे हैं, ठीक है, और कहाँ लगाते हैं वो भी बताऊंगा। ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है, इस पे यूज़ नहीं करते, ये धन का डीमेट है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं डीमेट्स, इस डीमेट में दो तरह के चार्ट आपको मिलते हैं, एक है ट्रेडिंग व्यू का चार्ट और एक है चार्ट आईक्यू का चार्ट। जब हम लोग मूविंग एवरेजेस, एवरेजेस औसत को यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग चार्ट आईक्यू का चार्ट यूज़ करते हैं। बहुत अच्छे से वहाँ पर आप इंप्लीमेंट कर पाएंगे और बहुत साधारण तरीका है, ठीक है। समझ, समझते हैं कैसे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको एक उदाहरण बताऊं तो क्या है, सप्लाई कहाँ से आती है, जो स्विंग हाई लग गई, ये गिरावट हुई, गिरावट के बाद प्राइस यहाँ तक गया और यहाँ पर देखिए 46,200 के हाई बनने के बाद फिर प्राइस नीचे गिरावट करने लगा। तो लास्ट सेलिंग प्राइस आपसे कोई पूछे तो आप कहेंगे ये इस कैंडल के ऊपर तो गया नहीं, इस कैंडल के बाद फिर बिकवाली ही होती रही। तो सेलर ने यहाँ भी बेचा, यहाँ भी बेचा, यहाँ भी बेचा, यहाँ भी बेचा, गिर रहा है तब तक बेचता रहा, ये इसके नीचे नहीं गया। तो सेलर का इतना बिकवाली, यहाँ भी बेच रहा है, यहाँ भी, यहाँ भी, छियालीस हज़ार पे भी, पैंतालीस हज़ार पे भी, चौवालीस हज़ार पे भी, तो हर जगह सेलर बेच रहा है। इसका मतलब है इसकी इतनी बिकवाली का एक औसत आएगा, जो छियालीस हज़ार पे भी बेचा है, चौवालीस हज़ार पे भी बेचा है, पैंतालीस हज़ार पे भी बेचा है, तो बीच का कोई भाव आएगा कि नहीं आएगा, एक एवरेज प्राइस निकल कर आएगा। अगर कोई बायर बीच में आकर उसके औसत भाव को काट दे तो समझिए सेलर को काट दिया गया है। क्यों? ये क्वांटिटी बड़ी सेल कर रहे हैं। अगर आप 10, अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया, 10-10 लाख ऑर्डर्स बेच दें या खरीद लें और सत्तानवे दशमलव पाँच के प्राइस का आपका औसत भाव आ जाए और अचानक से प्राइस 100 से गिर के सत्तानवे दशमलव पाँच के नीचे आने लगे तो अपनी क्वांटिटीज़ को काट के भाग जाएंगे। क्यों? क्वांटिटी बहुत बड़ी है, बड़ी क्वांटिटी का प्रेशर है। इंस्टीट्यूशनल सेलर और बायर के पास भी ये प्रेशर होता है। उनकी क्वांटिटीज़ तो आपसे बहुत बड़ी हैं, वो एक दिन में हज़ारों करोड़ों की खरीदारी और बिकवाली कर रहे हैं। इसी तरह अगर छियालीस तीन सौ का प्राइस यहाँ पे ट्रेड कर रहा है और डाउन ट्रेंड में प्राइस आया तो यहाँ से यहाँ तक की बिकवाली में जो एवरेज प्राइस आया वो यहाँ कहीं रहा होगा औसत भाव। जब भी प्राइस इस एवरेज प्राइस को काटेगा तो एक सर्टन बड़ी रैली आएगी। तो देखिए कैसे निकालते हैं किसी सेलर या बायर का एवरेज। सबसे पहले हमको एक पीक पॉइंट ढूंढना है जिस स्तर तक प्राइस चल के गया। जैसे यहाँ पर छियालीस दो सौ तक चल के गया, फिर गिरावट की शुरुआत हो गई। तो यहाँ से लो तक जितनी कैंडल्स के फॉर्मेशन हुए वो हमको ध्यान रखने हैं, ठीक है। और अभी जहां बाजार ट्रेड कर रहा है, जैसे अभी यहाँ ट्रेड कर रहा है और आपको सेलर का प्राइस चाहिए, या फिर यहाँ पे आप ब्रेकआउट देख रहे हैं, आपको यहाँ तक सेलर का प्राइस चाहिए, तो जहाँ भी रिसेंट प्राइस ट्रेड कर रहा है तो वहाँ पर हमको सप्लायर का, सेलर का एवरेज प्राइस मिल जाता है। तो टोटल नंबर ऑफ कैंडल्स जितनी बनी है उतनी कैंडल्स का औसत और जिस टाइम फ्रेम पर, जैसे यहाँ से यहाँ तक जब प्राइस यहाँ ट्रेड कर रहा था एग्जाम्पल के तौर पर, इसके बाद ये ब्रेकआउट हुए, तो ब्रेकआउट जब भी ये होंगे सेलर के प्राइस को काट कर ही प्राइस सेल कर गया होगा, ये तय है। ये सबसे ऑथेंटिक प्राइस एक्शन का सेटअप है एवरेज के लिए, ठीक, ठीक है। तो क्या करना है, टोटल नंबर ऑफ कैंडल्स यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी कैंडल्स का फॉर्मेशन हुआ, तो अगर आप ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पे करना चाहते हैं तो एक स्केल पर क्लिक कर कर एक क्लिक यहाँ कीजिए और नेक्स्ट क्लिक यहाँ कीजिए, तो देखिए 45 बार्स, ठीक है, लगभग 45 कैंडल बनी, ठीक है, 45 कैंडल्स बनी है। तो आपको moving average कौन सा प्लॉट करना होगा, 48 का। लेकिन अब अगर 48 का moving average प्लॉट करेंगे तो इन वाले सेशंस को भी ये मेंशन कर लेगा। इसीलिए मैंने कहा हम लोग दूसरे चार्ट का यूज़ करते हैं, ट्रेडिंग व्यू का नहीं। आप यहाँ पर जब आएंगे तो ये देखिए, जैसे ये बैंक निफ्टी का है, ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है। आप ट्रेडिंग व्यू का चार्ट इस पर क्लिक करेंगे ना तो जो आपको चार्ट अभी मैं दिखा रहा था वहाँ पे पहुँच जाएंगे। अच्छा, ये धन का डीमैट आप यूज़ करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है इसका, आप उस लिंक से अपना डीमैट ओपन कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल आसानी से ये सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। स्ट्रेटजी बिल्डर, अभी मैंने प्रीवियस वीडियो बनाया, आप लोगों ने कमेंट किया, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल आसानी से आप वहाँ ट्रेड्स कर सकते हैं, देख सकते हैं, पहले से पोजीशन को बना के रिस्क रिवॉर्ड देख सकते हैं, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पर ये बैंक निफ्टी अगर ट्रेडिंग व्यू पे क्लिक किया तो वहाँ पहुँच गए। यहाँ पे देखिए, जब आपने इस चार्ट्स पे क्लिक किया तो चार्ट आईक्यू का चार्ट ओपन होगा। आप यहीं पे ट्रेडिंग व्यू का चार्ट लगाना चाहें तो ट्रेडिंग व्यू पे क्लिक कर सकते हैं। यहीं पे आप चार्ट आईक्यू का चार्ट इस तरह से प्लॉट कर सकते हैं। प्लॉट हो गया। डेली टाइम फ्रेम, अब मैंने क्या कहा, जहां से जहां तक का एवरेज चाहिए तो ड्रॉ लाइन पर क्लिक कीजिए। यहां पर आपको टूल मिलेगा एवरेज लाइन, ये बहुत महत्वपूर्ण टूल है एवरेज लाइन। अब पहला क्लिक वहां करना है जहां से गिरावट की शुरुआत हुई, जैसे ये छियालीस दो सौ से गिरावट की शुरुआत हुई और हमको देखना है कि कहाँ जाकर यहाँ तक का हमको औसत चाहिए था, यहाँ तक, ठीक है। तो थोड़ा सा दो दिन आगे तक यहाँ तक हम लोग देख लेते हैं। अब देखिए ये सेलर का एवरेज, जिसने छियालीस दो सौ से सेलिंग की शुरुआत की थी ना, जब प्राइस यहाँ ट्रेड कर रहा था तो इसका औसत क्या था, तैंतालीस नौ सौ बानवे, चौवालीस हज़ार। चौवालीस हज़ार जब इसका एवरेज था तो देखिए प्राइस ने क्या किया, एक बार इसके ऊपर जाने की कोशिश की लेकिन इस एवरेज के ऊपर कोई क्लोज नहीं मिला। अब ये क्लोजिंग बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिए। क्लोजिंग इतनी महत्वपूर्ण है कि जब तक एक सेलर के एवरेज के ऊपर बायर एक क्लोजिंग ना दे दे तब तक आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते हैं। क्या कहा, जब तक एक सेलर के ऊपर बायर क्लोजिंग ना दे दे तब तक आप ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते हैं। तो जैसे यहां पर आपने क्या देखा, ये प्राइस यहाँ पर क्लोज नहीं किया, गैप अप किया ऊपर और रेड कैंडल क्लोज कर दिया, अच्छी क्लोजिंग नहीं हुई, प्राइस दोबारा नीचे आया। अब यहाँ पर देखिए जहाँ तक पिछली बार प्राइस चल के गया वो हाई ब्रेक किए, अब ये प्राइस लॉन्ग रन में गया तो इसके बाद मोमेंटम देखिए। फिर आपको बताया है ना, ये सेलर का एवरेज प्राइस है, सेलर का एवरेज प्राइस खुद में एक रेजिस्टेंस है, डायनामिक रेजिस्टेंस, जो कि सेलर के औसत भाव के साथ बदलता रहेगा। यहाँ पर क्या हो रहा है, जब भी सेलर के एवरेज प्राइस निकल कर गए इस स्तर पे, यहाँ पर निकल गए ये प्राइस, तो पहली बार जब निकले तो एक हाई लगा, सेलर अपनी पोजीशंस को वापस लेने की कोशिश किया, लेकिन स्विंग लो को सेफ रखते हुए बायर्स ने क्या किया, ये जहाँ तक पिछली बार खरीदारी करके प्राइस को पहुँचा पाए थे वो हाई काट दिया। अब सभी सेलर्स इस डर से कि बायर्स ने बड़ी खरीदारी कर दी, अपनी पोजीशंस को काट कर भाग जाएँगे। जब वो ऐसा करेंगे तो बड़ी डिमांड क्रिएट होगी जो कि यहाँ पर दिखता है, और बहुत बड़ी खरीदारी देखने को मिली। ठीक है, अच्छा इसके बाद टारगेट पहला एक आप लोगों का साइन होता है कि टारगेट क्या है। मैं आपको बताऊँ, ज-, जब भी प्राइस सेलर के एवरेज के नीचे ट्रेड कर रहा है तो जितना इंपैक्ट ऑफ सेलिंग से लो लग गए, ब्रेकआउट के बाद इंपैक्ट ऑफ बाइंग में कम से कम उतना मोमेंटम तो आएगा। कि जैसे यहाँ पर छियालीस तैतालीस नौ सौ बयासी, चौवालीस हज़ार से बाजार गिरा और बयालीस हज़ार, दो हज़ार पॉइंट की गिरावट है। तो ये जब हाई ब्रेक हो रहे हैं, ये हाई कहाँ ब्रेक हो रहे हैं, अब देखिए ये हाई ब्रेक हो रहे हैं चौवालीस हज़ार चार सौ पे, तो टारगेट क्या होना चाहिए था, पैंतालीस हज़ार चार सौ, छियालीस हज़ार तीन सौ, चार सौ के आसपास। तो हम लोग कहाँ पहुँचे देखिए, छियालीस हज़ार तीन सौ के आसपास पहुँच गए ना। तो यही हम लोगों के टारगेट थे। जिन लोगों ने यहाँ पर लॉन्ग की पोजीशन ली, हमारे कई ट्रेडर्स इस तरह से लॉन्ग करके बैठे थे, हालाँकि हम लोगों ने भी कराया, सभी लोगों ने लॉन्ग की पोजीशंस ली, बहुत अच्छे प्रॉफिट्स लोगों ने बुक किए। तो ये moving average का सबसे ऑथेंटिक यूज़ है। ठीक है, टारगेट कैसे निकालते हैं दोबारा समझा देता हूँ। एवरेज को प्लॉट करने के बाद moving average, ये एवरेज लाइन मिल जाती है जहाँ से आप प्लॉट करना चाहें जिस भी औसत को, ठीक है, और इस तरह से आप इसको लगा लीजिए। और फिर आप देखते हैं कि जब भी ये प्राइस निकला तो जितनी इस एवरेज से नीचे पैनिक आया था ब्रेकआउट के बाद उतना ही बड़ा पहला बुल रन आएगा। ठीक है, अच्छा इसको और कैसे यूज़ करते हैं, जैसे इंट्राडे में अभी देखिए, अभी बैंक निफ्टी पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाइए। ठीक है, बहुत आसानी से समझा देता हूँ। अब कल से क्या हुआ है जरा गौर कीजिए, इस हाई को टच करने के बाद बाजार इस हाई को नहीं निकला है, देख पा रहे हैं, इस हाई को टच करने के बाद बाजार इस हाई को अभी तक नहीं निकला है। तो सेलर यहाँ पर बैठे हुए हैं, लेकिन निचले स्तर पर स्विंग लो ब्रेक नहीं हुए। तो हम लोग इस सेलर के एवरेज प्राइस ले सकते हैं कि नहीं ले सकते? बिल्कुल ले सकते हैं। यहाँ पर पहला क्लिक कीजिए और अभी तक जहाँ तक प्राइस चला है वहाँ पे क्लिक करके अब देखिए इसके ऊपर आपको अच्छी क्लोजिंग आज के सेशन में कहीं देखने को नहीं मिली। अब कल के सेशन में कभी भी ये हाई निकलेंगे, सैंतालीस हज़ार के ऊपर प्राइस ट्रेड करेगा और कल और कैंडल्स जुड़ जाएँगी इसमें, तो जब और कैंडल्स जुड़ जाएँगी तो और प्राइस देखने को मिलेगा, एवरेज ये बदल जाएगा, जो अभी छियालीस आठ सौ, छियालीस नौ सौ चौबीस है ये बदल जाएगा। अगर कभी भी इसके ऊपर प्राइस निकले और ये डे हाई निकल जाए तो बहुत बड़ा मोमेंटम फिर से आपको मिलेगा, दो तीन चार सौ पॉइंट आप फिर गेन कर लेंगे। इस तरह से जब आप औसत को यूज़ करते हैं, ये सबसे ऑथेंटिक प्राइस एक्शन है, सबसे बेहतरीन प्राइस एक्शन को यूज़ करने का तरीका, इससे बेहतर नहीं।
आज देखिए पूरे दिन जब भी प्राइस, ये सेलर का एवरेज है ना, सेलर यहाँ से सेल कर रहा है, इसका औसत है, तो देखिए सेलर अपने एवरेज के पास हमेशा पोजीशन ले रहा है। देखिए जरा गौर कीजिए, प्राइस आ रहा है, इसको टच कर रहा है, तुरंत गिरा रहा है, इसके पास का तुरंत गिरा रहा है, फिर आप जा रहे हैं, फिर गिरा रहा है, फिर अगर एक बार भी आप सेलर के प्राइस को निकल गए और ये स्विंग हाई आपने निकाल दिए इंट्राडे में, आपको मोमेंटम मिल जाएगा। बात क्लियर हुई? इस तरह से moving average को यूज़ कीजिए, ठीक है। चलिए, शुभ रात्रि, धन्यवाद।